है लो फ्रेंस मैं हूं मेर्ट मैन और आज मैं आपको बताऊ ला इष्टे अ्यों से इंस्पायर होते हैं हम उनकी तरह क्यों न कर पाएंगे क्यों निकर पाते casemamadamani को सबसे पहले मैं आपको बताऊ इस वीडियों को पूरा जरूर देखला ओर वीडियों को लाइक जरूर कर दियेगा क्यों कि इस तरिके से वीडियो और सचाई से वरी वीडियो आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी तो फ्रेंस टीप नंबर वन क्या होता है कि लोग कहते हैं कि मेरी जोयस्टिक बड़ी है या मेरी जोयस्टिक छोटी है इससे तो कोई फरक नहीं पड़ता ना मैं आपको बता दूँ दोस्त कि आपको जोयस्टिक बड़ा है या चोटा अब इन सब बातों पर ध्यान मत दिया करो अपने जोयस्टिक जो खेल रहे हैं उसे पर ट्रेंड तो नंबर वन जॉनी करते कैसे हैं मैंनों जो अपनी तरह से एनलाइस किया हुआ है कि अकर जॉनी के बंदा बंदा उनके सामने 10-15 मिटर से दूर बंदा रहता है तो वो हमेशा जिगल करते हुए इसको पिन करते हैं जिससे कि क्या होता है कि जिगल करते हुए अगर थोड़ा से बुलेट वो जिगल से हिट करते हैं उसके बाद इसको पिन करके उनके बॉड़ी को लेकर अपने एनेमी की बॉड़ी को लेकर उनका हीड को लिंयर कर बंदय को असानी से किला लेते हैं जिससे बंद डर भी याता है उनके मोवमेंटको देखे क stared में सुपनिक कर उनको इस बहुत अच्छा ट्रेकनिक है इस ट्रेकनिक को आप अपने ट्रेनिंग में इस तरह के स्क सकते हो किसी ऑप मार लगाकर वह 20 सब्सक्राइब करने वाला है आपके गेंपले के ऊपर और यह बहुत ही अच्छा है जो अगर आपसे बंदर 20 मिटर दूर बंदर हैगा तो पॉइंट नमबर सेकेंड आती है प्रो कि अपने आप जोयस्टिक को जो कभी भी उपर ज्यादा उपर ना ले जाओ ना ज्यादा नीचे लेज़ो अपने जोयस्टिक को हमेंसा 180 डिग्री में आप उसको मूव करो मतलब एकदम राइट लेफ्ट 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 आपके गेंपले के उपर आपको एरेंगल क्लासिक टीडियंस में इसका बहुत यहादा यूज होता है कि आपको ना अगर आप वाक करते करते जीगल करो जैसे वाक करते करते फिर एक ही परमया का सब्सक्राइब सामने से बंदा आने वाला है अब मैं यहां पर जिगल दू आपको इन दोनों बोट्स के बीच में आकर इसी तरह की आपको ट्रेणिंग करना है जो कि बहुत ही जाता एफेक्ट होता है अपको अगर आप बंदा सामने से टीपिस निकलता है तो आप उसको आराम से जीगल करके उसको आप मार सकते हो जो कि वाकिंग करते करते हो एक ब कि अधर टीपि विथ जीगल किपिया होता है तो उनको एक सिंगल बंदा मार की चता है वह गलती क्या करते हैं कि वह जिगल करते करते आगे की तरफ बाढ़ जाते हैं जो कि आपको नहीं करना अपने जोईस्ट्रिक को में सापीछे के तरफ खीच के रखना आगे की तरफ नहीं जाने देना जो कि जोनी जोनांथन क्या करता है जोनांथन इस तरीके से करता है कि वो जीगल करता जीगल करता है लेकिन वो कवर की तरफ आता है वो दोनों साइट से बंदों को मारता है जीगल करेगा कवर की तरफ आएगा इस साइट से मारता है बनलब आगे पीछे इ कि आपको जादा सजादा अपने रूम बनाकर अपने फ्रेंड्स के साथ आपको टीडियम खेलना है एमसेस डिजेबल करके विट M4, No TPP और अपने फ्रेंड्स के साथ आपको दबा कर आप M4 16 से जिगलिंग मुवमेंट का सिर्फ ओनली जिगल और हिफ फायर जिगल हिफ फायर का आपको प्रैक्टिस करना है यह बहुत ही जादा एफक्ट करता है और इसको आप जब ही करो जब आप ट्रेनिंग करो एक दो घंटे का फिर अपने फ्रेंड्स के सामने जाओ इसका कर्शनी करने लगता है यह करने लगता है जिससे कि उसका है यह जो फिंगर है फ्री हो जता है यह आपको करना चाहिए यह बहुत ही ज्यादा एНеक्ट यह भी पॉइंट करता है आशा करता हूaran को मेरी पॉइंट में बता है सबके को आपको पॉइंट अच्छा लगा होगा अगर मीर व्यूरौको अच्छ लगया होगी तो पूलिस मेरे व्यूर्ज को लाइक जरूर सबी झाल झाल